चलिए बात करते हैं इंडेस 108 ऑपरेटिंग सेग्मेंट के बारे में बहुत अच्छा स्टेंडर्ड है बहुत प्रेक्टिकल स्टेंडर्ड है बड़े ध्यान से समलना हम क्या के चीजे डिस्कस करेंगे हम डिस्कस करेंगे इसके अप्लिकेबिल्टी मतलब स्कोप क्या डेफ इसके अप्लिकेबिल्टी की बात करूं तो मेरे दोस्त यह एक डिस्क्लोजर स्टेंडर्ड है यह आपको अकाउंटिंग गाइडेंस या प्रिंसिपल नहीं देगा जैसे इंडेस 2 है इंडेस 16 है यह आपको बताता है कि इन्वेंट्री या पीपी कैसे अकाउंट फॉर कर इस नहीं देने वाला यह सिरफ यह बताएगा कि आपको क्या डिस्क्लोजर्स करने हैं फानेशल स्टेंड में अप्लिकेबिल्टी की बात करूं तो इट इस अप्लिकेबल अन ओल कंपनी जिनके ओपर भी इंडेस अप्लिकेबल है सारी कंपनी जो इंडेस के अंदर है उन् Standalone Financial Statement और you can say Separate Financial Statement देती है जो इंडेस के अंदर है तो Segment Information किस में रिक्वाइड है सिरफ Consolidated में रिक्वाइड है Standalone Financial Statement में रिक्वाइड नहीं है तो कभी भी किसी Holding Company ने CFS और SFS प्रेजंट किया है तो Segment Information सिफ CFS में दे देना, SFS में mandatory नहीं है बट अगर आप देना च Information दे सकती है कोई restriction ऐसी नहीं है बट अगर किसी Parent Entity ने CFS प्रेजंट ही नहीं किया है तो in that case Segment Information उसको अपने Standalone में या you can say Separate Financial Statement में देनी पड़ेगी चलिए अब हम स्टेंडर में और आगे बात करना शुरू करते हैं पहले बात करते हैं जी definitions में और definition में सबसे पहली definition है CODM Chief Operating Decision Maker बहुत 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 important definition है बहुत ध्यान से समलना पहले जो AS17 होता था उसमें ऐसी कोई time नहीं होती थी उसमें ऐसी कोई definition नहीं थी नहीं आएगा CODM means a function not a person or title who allocates resources assesses the performance of the entity या segment CODM means वो जो क्या करता है ये दो चीज़े जो resources allocate करता है different different segments को जो entity की performance या फिर segment की performance देखता है कि किस तरीके से entity या company काम कर रही है अगर मैं और simple शब्दों में बोलू तो अब ना CODM is not a name is not a designation is not a person अब हम नाम से बात नहीं करेंगे अब हम काम से बात करेंगे जो भी ये दो काम करेगा resource allocate करने का और entity की performance देखने क उसे CODM कहा जाएगा अब आप ये नहीं बोलोगे कि जी CEO या CFO CODM होगा अब आप बोलोगे अगर CEO या CFO resources allocate करा रहा है performance assess कर रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे CODM बोलेंगे generally CEO COO ये काम करते है chief operating officer chief executing officer resources allocate करते है performance assess करते है इसलिए हम उन्हें CODM बोल सकते है अब CODM management भी हो सकती है CODM कोई person भी हो सकता है CODM कोई भी हो सकता है CODM कोई भी हो सकता है जो ये काम करेगा CODM board of director भी हो सकते है अगर वो ये दोनों function कर रहे है तो overall we can say it depends on the composition of the entity let me take a simple example for you आपने कहा एक company है ABC limited इसमें तीन लोग है A B and C जो director भी है जो management भी है जो promoter भी है इन तीनों को मिला दिया जाए तीनों मिलके decision लेते हैं तो this is board of directors है जो सारे decision लेते हैं किसी भी entity के लिए उस ABC entity के लिए तो कहना इससे CODM will be ABC तीनों के तीनों मिला कर क्या होंगे non executive director और committee are generally not CODM क्यों क्योंकि वो generally business की activities में इतना involved नहीं होती वो resources allocation या performance assessment में इतने strongly involved नहीं होते CODM review कर सकता है various information को भी और few information को भी for decision making अब CODM का का काम क्या है CODM का काम है resources allocate कराना performance को assess करना इसके लिए वो multiple information भी देख सकता है वो revenue की information देख सकता है cost की information देख सकता है आपका payroll की information देख सकता है capital structure की information देख सकता है multiple information you can look into और वो सिर्फ मालों कहता है कि दीख मेरा business का main चीज तो revenue है तो मैं revenue के business पर सारड़ेसी चलोंगा तो वो ऐसे भी कर सकता है that is a call of the CODM तो overall अगर मैं conclude करूँ तो जी अब आप काम की बात करोगे नाम की बात नहीं करोगे जो भी ये काम करेगा उसको CODM कहा जाएगा और वो कोई भी हो सकता है एक person भी हो सकता है committee भी हो सकती है group of committee भी हो सकती है कोई भी हो सकता है ठीक है जी चलिए बात करते हैं सबसे important definition standard की which is operating segment बहुत ध्यान से देखना बहुत important definition है operating segment is a component of entity entity का कोई component that वो क्या करता है जो इन तीन condition को satisfy कर दे उसे कहा जाएगा जी operating segment condition क्या क्या है that engages in business activity from which it may earn revenue and incur expenses जो किस में लगा हुआ है जो business activities में लगा हुआ है business activity क्या होते है किसी चीज को purchase करना sell करना कोई services render करना दोजर कॉल business activity ताकि वो क्या कर सके revenue earn कर सके और खर्चे कर सके दूसरी condition जो सबसे important condition है operating results are regularly reviewed by CODM जिसके results कौन देख रहा है CODM देख रहा है अगर CODM उसके results नहीं देख रहा तो वो operating segment नहीं होगा तो simple शब्दों में जैसे CODM results देखेगा वैसे ही आपके operating segments बनेंगे CODM क्या करता है decision लेता है resource allocation के बारे में और performance assessment के बारे में अगर मैं definition को conclude करूँ तो simple सी बात है operating segment वो component है जो business में लगा है ताकि यो revenue earn कर सके खर्चे कर सके दूसरा CODM उससे review करता है तीसरा discrete financial information available है अगर कोई भी miss हुआ तो operating segment नहीं होगा चलो पहले इस definition के उपर कुछ basic example समझते हैं फिर इस definition पर थोड़ा सा और critically examine करेंगे इसे ABC Limited, manufacturers and sells healthcare products and food and grocery products ABC का का काम क्या है healthcare product को बनाना और बेचना मतलब business में लगा हुआ है किसके healthcare product के और food and grocery product के three products namely A, B and C are manufactured, वो तीन product बनाते हैं A, B and C product A is classified as healthcare product and product B and C are classified as food and grocery product product B and C are similar products, discrete financial information is available for each manufacturing location and for selling of each activity discrete financial information आपके पास सब चीजों की available है जाय product wise बोलो, जाय manufacturing wise बोलो जाय selling wise बोलो तो information तो सब अवलेबल है उसकी कोई चिंता नहीं है there are two line managers responsible for manufacturing activities of product A, B and C manager X manages product A, manager B manages product B and C the operating result of healthcare product and food and grocery products are regularly reviewed by CODM यह line है बहुत important CODM क्या करता है CODM healthcare products देखता है और food and grocery products देखता है identify operating segment of ABC Limited आपको operating segment बताने है अब मेरे दोस्त operating segment की definition क्या थी याद करो फटाफट और अगर याद नहीं आ रही है तो video को rewind करो पीछे जाओ और दुबारा देखके फिर इस question को करना operating segment कहता है तीन condition पूरी होनी चाहिए पहली condition business हो ताकि आप revenue earn कर सको खर्चे कर सको obviously आप manufacturing कर रहे हो selling कर रहे हो तो business तो कर रहे हो तो वो condition तो satisfy हो गई एक condition थी discrete financial information होनी चाहिए question ने बोल दिया इस line के अंदर की discrete financial information available है वो भी कोई चिंता नहीं जो दूसरी condition थी जो सबसे important condition थी वो क्या थी CODM उसे review करे ताकि वो performance assess कर सके और resources allocate करा सके CODM किसको review कर रहे है CODM review कर रहे है मेरे दोस्त healthcare product को और food and grocery product को तो can I say healthcare product and food and grocery product मेरी तीनो condition को satisfy करते हैं इसलिए क्या होंगे operating segment होंगे ठीक है ठीक है अब आप मेंसे किसी के दिल में सवाल आ सकता है कि हमने product A को B को और C को क्यों नहीं हमने operating segment बोला देखो product A B C में भी क्या है business हो रहा है discrete financial information available है but CODM कैसे review कर रहा है वो देखो न जरा CODM क्या A को और B को और C को और review कर रहा है but CODM ABC review नहीं कर रहा CODM review कर रहा है healthcare product and food and grocery product इसलिए healthcare product और food or grocery product को आप क्या बोलोगे जी operating segment बोलोगे आप इसको एक बार खुद read कर सकते हैं CODM of XY Limited receives and reviews multiple sets of information when assessing business overall performance to take decision and resource allocation हमने का ठीक है कोई रहती है it receives information as under level 1 report, level 2 report, level 3 report level 1 report is summary report of all 4 regions summary report for 20 subregion within those regions level 3 is detailed report of 50 branches within subregions what factors and levels should be considered for determining an operating segment अगर मैं इस question को थोड़ा सा simplify करूँ आपके लिए तो क्या मैं ये कह सकता हूँ XY Limited के पास मालो All Over India काम है All Over India में वो अपना business करते हैं एक है इंडिया में East region, North, West, South All Over India को इन्होंने 4 region में बाठ दिया तो CODM इसको भी review करता है फिर CODM कहता है कि हर region के अंदर subregions होंगे ऐसे 20 subregions की जो region के अंदर जो region है that is called subregion इसकी भी information वो review करता है फिरो कहता है कि subregion के अंदर भी branches होंगी वो इसको भी review करता है this is the branch level तो वो इसको भी review कर रहा है region level पर भी इसको subregion पर भी review कर रहा है और इसको branch level पर भी review कर रहा है अब आपको बताना है कि operating segment जी क्या होगा और आपको क्या चीज consider करनी होगी तो चलो operating segment की थोड़ी definition याद करते है operating segment की definition क्या थी मेरे दोस्त operating segment की definition थी operating segment is a component of entity जिसमें business होता है जिसकी discrete financial information है जिसको CODM review करता है तीन चीज है आप देखो component मतलब कोई भी business operation उसका जैसे यह जो department है region है that can be classified as a component जो sub-reason है उसको भी component बोल सकते हो branches है उसको भी आप component बोल सकते हो process को भी component बोल सकते हो head office को भी component बोल सकते हो production को भी component बोल सकते हो component के साथ कोई तकलीफ नहीं होती इसलिए उसके बाले में सोचने का कोई कस्त नहीं है पहली चीज बिजनस कर रहा है आप बोलोगे जिए बिजनस में लगा हुआ है दूसरी डिस्क्रीट फारेशन इंफरमेशन है हम अज्यूम कर रहे है कि डिस्क्रीट फारेशन इंफरमेशन अविलेबल है तीसरी CodM review कर रहा है अब मिने के आप मैं दोस CeodM इसको भी review कर रहा है इसको भी review कर रहा है इसको भी review कर रहा है क्या लूँ फिर मैं ऑपरेशन सेग्मन तो जब भी ऐसी situation होगी न तो आपको इस चीज्जहों के हलावा कुछ होन चीजे भी consider करनी पड़ेगी उस conflict ko हटाने के लिए आपको देखना पड़ेगा, कि CODM, और क्या review करता है, और क्या assess कर रहा है, क्या क्या चीज़े चेक कर रहा है, segment के कितने manager है, उनकी क्या responsability है, budget कैसे allocate हो रहा है, क्या budget आपका region wise allocate हो रहा है, budget sub region wise allocate हो रहा है, क्या budget branches wise allocate हो रहा है और फिर उन सब के basis पे आपको decide करना पड़ेगा क्या operating segment होगा operating segment is a judgment decision also अब ऐसी situation में judgment ही use होगी situation के basis पे आपको decide करना पड़ेगा क्या आपका operating segment तो चलो अब हम लोगों ने operating segment तो समझ लिया है अब operating segment के ऊपर कुछ questions के ऊपर बात करते है पहला सवाल क्या discontinued operation can be operating segment or not discontinued operation मतलब एक ऐसा business line जो आपने बंद कर दी है माल लो आप shoes बनाते हो shoes बनाते हो आपने का कि ठीक है एक particular product की shoe line नहीं चलती है उसको बंद कर दो that is a discontinued operation तो क्या discontinued operation operating segment हो सकता है अब एक चीज बता हूँ operating segment की definition में कहीं मैंने आपको यह बोला था continued operation होना चाहिए discontinued operation होना चाहिए मैंने कहा था operating segment वो होगा जो उन तीन condition को satisfy कर दे correct तो अगर discontinued operation उन तीनों condition को satisfy कर रहा है इसकी discrete financial information available है CODM इसे review कर रहा है और अभी भी इसमें कुछ business हो रहा है तो इसको क्या बोलोगे जी operating segment बोलोगे दूसरा can the component of an entity that earned no revenues be classified as a operating segment अगर कोई component है जो कोई भी revenue और नहीं कर रहा तो क्या operating segment हो सकता है अब यह question तो बहुत अच्छा है चलो पीछे चलता है एक बार definition पर दुबार पढ़ो जरो हमने कहा था operating segment वो है जो business activity में लगा हुआ है from which it may earn revenue चाहे तो revenue earn कर ले चाहे तो ना करे कोई फरक नहीं पड़ेगा earn कर रहा है तो अच्छी बात है but ऐसा कही mandatory नहीं है कि revenue earn नहीं करेगा तो आपका operating segment नहीं हो सकता माल लो आपका काम है गाडिया बनाना ठीक है अभी तक आप commercial vehicle में थे अब आपने का नहीं जी मैं passenger vehicle में भी आऊँगा मैं buses में, cars में भी आऊँगा अभी तक मैं commercial vehicle मतलब trucks हो गए उसमें था, अब मैं buses में भी आ रहा हूँ तो मैंने एक start-up कर दिया, एक operation का एक नया segment डाल दिया एक नया division खोल दिया, काम शुरू कर दिया अभी काम शुरू हुआ है, धीरे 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 उसमें से गाडिया बनेंगी, sale होएंगी खर्चे होंगे, अभी नहीं है तो क्या वो मेरा segment होगा या नहीं होगा वो मेरा operating segment होगा क्योंकि वो business activity में लगा हुआ है although उससे अभी मैं revenue earn नहीं कर रहा, but revenue earn करना is not a mandatory condition, yes if it satisfied other condition अगर वो बाकी condition satisfy कर देगा तो चाहे आप revenue नहीं भी earn करें तो भी operating segment होगा it is not necessary for a component to earn revenue to qualify as a operating segment for example a startup operation जैसे अभी हमने डिसकस किया वो operating segment हो सकता है before earning revenues अब कभी को बार क्या होता है जैसे head office है, headquarters है हमारे वहाँ पे क्या होता है bank में balance रखा होता है हम उस balance को fixed deposit करा देते है उससे हमें interest आता है तो हम कुछ ना कुछ earn कर रहे है तो क्या वो भी मेरा operating segment होगा तो लो जी operating segment की definition में पहली line थी कि क्या पहली line थी कि उसे business activity में लगा होना चाहिए head office और headquarter business activity में नहीं लगे होते वो support role के लिए होते वो बाकी department को support करते है इसलिए उसको operating segment नहीं कहा जा सकता corporate office headquarter cannot be operating segment इवन दो वहां से कुछ income आ रही हो तब भी वो operating segment नहीं होगे चलिए बात करते हैं India S108 के core principle के बारे में कि India S108 के segment information में क्या fundamental है तो जी standard ना बहुत simple है standard बहुत transparent है यह कहता है कि segment information ऐसे दिखानी है जैसे management देखता है ताकि कोई भी investor हो कोई भी shareholder हो कोई भी stakeholder हो उसके पास भी नजरिया हो जो management का नजरिया है वो management के नजरिये से financial को देख सके जैसे management analyze कर रही है वो भी analyze कर सके वो समझ सके कि क्या business activities है किस तरीके का economic environment है entity का क्या effect होगा किस तरीके का nature है वो सारी चीज़े वो भी समझ सके किस तरीके से जैसे management समझ इसलिए जब आपने operating segment पढ़ा तो वहाँ पे एक line आई थी कि CODM का review करना जरूरी है तो अगर उसे मैं दूसरे शब्दों में बोल दू कि जैसे CODM review करता है वैसे ही आपका segment भी आएगा ये standard का crux है ठीक है disclose information to enable stakeholder to have insight into entity's operation through the eyes of management आप business के operation को समझ सको जैसे management देखती है management के नजरिये से it helps the user to evaluate nature and effect of the business activities and economic environment जब भी आप कहीं index 108 में अटको तो बस ये दो लाइन याद कर लेना उसके इसाब से फिर decide करना जो best है वो ही right होगा ठीक है जी चलिए अब बात करते हैं reporting segment की अभी तक हम लोगों ने operating segment तो समझ लिया अब बात करते हैं reportable segment की तेखो segment disclosure is not required for each and every segment आपकी company में जितने भी operating segment है जलूरी नहीं है कि आपको सबका disclosure देना है आपको सिर्फ disclosure देना है कितों का जो reportable segment है reportable segment is a segment which needs to be reported in the financial statement सबका disclosure required नहीं है सिर्फ operating segment का अब question ये आता है कि reportable segment मेरे दोस्त होगा क्या निकलेगा कैसे तो जी क्या करना है चलो step number one पहले आप identify करो individual operating segment को segment means operating segments पहले आप individual operating segments निकालो कि आपकी company में आपकी entity में कौन से operating segment है इसके लिए आप क्या करोगे जो आप लोगों ने operating segment की definition पड़ी थी ना कि जो जिस पर business हो जहांसे revenue और खर्चा हो जो CODM देखे प्लस जिसके discrete financial information अभिलेबल हो तो पहले आपको निकालना है जी individual operating segment एक बार जब आपने individual operating segment निकाल लिए माल लो आपके पास आए A, B, C, D E, F अब यह मत बोलना हम आपको ABCD पढ़ा रहे है चलो point number two entity में aggregate two or more segment to make one segment entity क्या कर सकती है दो या दो से जादा segment को एक बना सकती है अगर वो similar nature के है तो जैसे step one में माल लो आपने ये 6 segment identify के step two पे आप बोलते हो कि देखो ABC तीनो के तीनो सेम nature के है तीनो के तीनो माल लो healthcare के है और ये तीनो अलग-अलग type के segment है तो आपने तो entity step two पे बोलती है आप चाहो तो में this is not mandatory condition आप चाहते तो ये 6 के 6 segment रख सकते थे आप चाहो तो जो similar nature के segment होते हैं उनको आप combine कर दो जैसे हमने बोला माल लो ये 3 similar nature के तो हमने इसे combine कर दिया जो combine करने वाला process होता है उसे कहा जाता है जी aggregation criteria हम समझेंगे थोड़ी तेर बाद उसको भी और detail में अभी के लिए समझो कि जब entity ने अपने multiple segment operating segment identify कर लिए है तो वो कुछ segments को combine कर सकती है that process will be called aggregation criteria this is not a mandatory step आप चाहो तो avoid कर सकते हो आप चाहो तो कर सकते हो कब कर सकते हो जब आपके segment similar nature के similar nature का मतलब similar economic characteristic हो मतलब उनकी जो ratios बोले long term growth बोले price earning ratio बोले margins बोले broadly similar nature के है मतलब अगर मैं बोलो A, B, C जो आपके segment है अगर इनका price earning ratio, growth rate gross margin अगर similar range में है तो आप बोल सकते हो कि हाँ similar nature है इनका similar economic characteristic है अगर इन product और services का nature same है जैसे हमने बोला तीनों healthcare से related है nature of production process जिस production process से बनते हैं उनका broadly nature same है I am not saying they are produced from the same process all I am saying is they have a similar nature of production process type of customer similar हो same तरीके के हो method of distribution जिस तरीके से उस अमान distribute करते हैं जो उनका distribution chain है supply chain है हो मोटी मोटी similar हो regulatory environment जो laws जिनके अंदर वो काम कर रहे है statute, regulations जिसके अंदर काम कर रहे है segment वो broadly same हो तो step 1 पे आप segment identify कर लो step 2 पे आप क्या करो अगर कुछ को combine करने का दिल है और वो aggregation criteria को meet कर रहे है तो जी combine कर दो step 3 is the most important step बहुत ध्यान से देखना बहुत ध्यान से देखना operating segment, जहां पे भी segment लिखा है आप प्लीज operating segment ही मान के चलना segment exceeding any of the following criteria अगर जो segment है इन तीनों में से किसी भी criteria को पूरा करता है तो उसे हम बोलेंगे जी reportable segment जो आपने step 1, step 2 पे segment निकाले हैं जैसे अपने case में हमने क्या निकाला है HC हो गया मतलब healthcare का 1 segment DX segment, EX segment, FX segment हमने ये 4 segment निकाले हैं अगर ये 4 segment में से जो segment इन तीनों में से कोई भी, I am saying कोई भी I am not saying all the condition need to be met I am saying any of the condition if it is met तो उसको क्या बोलेंगे जी reportable segment और इस condition को कहा जाता है मेरे दोस्त, quantitative criteria अभी तक आपने aggregation criteria सुन लिया मेरे मुझ से अब आपने quantitative criteria सुन लिया quantitative criteria क्या होता है ध्यान से देखना बहुत important है अगर किसी segment का revenue internal plus external, external मतलब जो भारवालों को sale करता है internal मतलब जो intersegment sale करते है जैसे अगर D, E को कुछ कर रहा है E, F को कुछ sale कर रहा है that is call internal sale अगर किसी particular segment का revenue total revenue of all segment के 10% या उससे जादा है अगर इन चारों का turnover मान लो अगर 100 है तो अगर किसी भी segment का revenue 10 से जादा है तो उसे reportable segment बोलेंगे अभी इसके उपर एक practical question करेंगे और detail में देखेंगे अगर किसी भी segment के asset total of all segment asset उसके 10% से जादा है अगर absolute amount of segment profit or loss जो भी आपका segment है जैसे कोई particular segment है D, E, E, F कोई भी है उसका जो profit या loss है उसकी absolute value योगि loss generally negative होता है profit positive होता है अब आप minus plus तो खेलोगे या नहीं integers तो खेल नहीं रहें आप तो इसलिए भोलता है जी absolute number ले लो absolute number उस segment के profit loss का अगर वो 10% से जादा है 10% या उससे जादा है किसके सारे operating segment के higher of total of absolute profit और total of absolute loss of all operating segment जो भी operating segments है सारे operating segments है जिनका profit है उनके profit जोड़ लो जिनके losses है उनके losses जोड़ लो जो भी दोनों में से higher I उसके 10% से अगर जादा है तो आपका reportable segment होगा I know थोड़ा सा typical लग रहा होगा आपको बट कोई नहीं अभी इसके उपर practical करेंगे आराम से देखेंगे don't worry अगर आपने ये तीन criteria में से कोई भी meet किया तो आप reportable segment बन जाएंगे of all operating segment is greater than 75% of external revenue of entity जो भी entity का revenue है उसका अगर 75% या उससे जादा है आपके reportable segment का external revenue तब तो कोई दिक्रत नहीं है अगर नहीं है तो आपको एक आदा segment और बढ़ाना पड़ेगा reportable segment और बढ़ाना पड़ेगा ताकि आप कम से कम 75% तो report कर लो अगर नहीं है तो additional reporting segment को add करना पड़ेगा to report at least 75% of the external revenue of the entity ठीक है एक बार मैं फिर से repeat कर रहा हूं conclude कर रहा हूं चारो condition को फिर इन चारो के उपर फटा-फट practical questions करेंगे aggregation criteria समझेंगे और एक बार quantitative criteria पर नजर मारेंगे चलो let me conclude all these things again हमने कहा step 1 आप individual segment identify कर लो step 2 अगर आपको कुछ aggregate करने का दिल है तो check कर लो aggregation criteria को अगर meet कर रहा है तो aggregate कर लेना नहीं है दिल aggregate करने का तो मत करो कोई देखकत नहीं है step 3 एक बार आपने segments निकाल लिया aggregation कर लिया सारा काम कर लिया उसके बाद देखो जी quantitative criteria quantitative criteria क्या होता है मेरे दोस्त अगर आपके segment का revenue 10% या उससे जादा है सारे operating segment के revenue से या आपके segment का asset सारे operating segment के total asset से 10% या उससे जादा है या आपका profit and loss की absolute value जो भी सारे segment है उनके profit को जोड़ लो losses वालों के losses को जोड़ लो दोनों में से जो भी आए अगर उसके 10% से जादा है तो आपका segment मेरे दोस्त reportable segment होगा last में आप यह check कर लो कि जो भी आपके reportable segment है उनका external revenue अगर total entity के 75% से जादा है तो it's okay अगर नहीं है तो आपको कुछ extra segment add करने पड़ेंगे ताकि आप कम से कम at least 75% तो report कर लो ठीक है जी तो यह तो हो गया तरीका जिस तरीके से हम reportable segment identify करते हैं and I know थोड़े से practical question किये भी ना हमें कुछ समझ नहीं आने वाला चलो फिर फटाफट इसके ओपर कुछ questions करते हैं चले इस question को discuss करते हैं जो quantitative criteria आपने समझाता है उसको apply करने की कोशिश करते है X limited has identified the following business component pharma, fmcg, ayurveda, others others ना generally na segment नहीं होता जो भी बच जाता है ना जो भी चीज अप्रेटिंग सेगमें नहीं होती वो सारी आप others में डाल देता है तो others generally is not considered as a segment others is a residory item this is total which of the segment would be reportable as per the criteria prescribed in 108 108 में जो criteria दिया है उसके according कौन reportable होगा तो 108 का criteria क्या है कि जो आपका segment revenue है वो 10% या उससे जादा हो total revenue का जो आपके segment asset है वो total segment asset के 10% से जादा हो सिंस अपने case में आपे सारे profit है तो कहना ही से segment profit जो हो 10% या उससे जादा हो total segment profit है जो कोई भी condition meet कर देगा वो क्या होगा आपका reportable segment जब आप total revenue की बात करोगे तो आप external प्लस internal दोनों consider करोगे मतलब total revenue will be 153 lakhs इसका revenue कितना लोगे 97 lakh इसका 4 lakh इसका 3 lakh और इसका 49 lakh ठीके जी अब आपको सिर परसेंटेजेज निकालनी है और कुछ नहीं करना तो हम यहाँ पर क्या करते है pharma fmcg ayurveda others पहले percentage निकालते है revenue की तो कैसे निकलेगी 97 lakh divided by 153 lakh इसकी कैसे निकलेगी 4 lakh divided by 153 lakh इसकी कैसे निकलेगी 3 lakh divided by 153 lakh और यहाँ पर 49 divided by 153 lakh ठीके जी बात clear है फिर हम निकालते है percentage और profit इसका profit है 20 divided by 30 lakh इसका 2.5 divided by 30 lakh 2 lakh divided by 30 lakh 5.5 lakh divided by 30 lakh percentage assets की बात कर लो 55 lakh divided by 90 lakh 25 lakh divided by 90 lakh 4 lakh divided by 90 lakh 6 lakh divided by 90 lakh जब आप इने solve कर लोगे तो percentages आजेएगी वो कुछ ऐसी आएएगे ठीक है चलो अब एके करके segments की बात करते है pharma तीनो में 10% से उपर है तो pharma will be a reportable segment fmcg total asset में 10% से उपर है बाकी दोनो में नीचे है तो क्या होगा या नहीं होगा standard कहता है तीनो में से एक भी condition अगर आपने पूरी कर दी तो भी आप reportable segment होंगे since fmcg यहाँ पर 10% से ज्यादा है तो fmcg will also be a reportable segment अगर आप ayurveda की बात करो तो ayurveda के तीनों criteria 10% से नीचे है तो ayurveda will not be a reportable segment others की हम बात नहीं करेंगे यही लिखा हुआ देख लीजे आप इसको खुद रीड कर सकते हैं ठीक है चलो अब एक कोशन देखते हैं with respect to the profit and loss percentages वाला ABC Limited has 5 operating segments namely A, B, C, D, E the profit and loss of respective segment for the year and day 31st, March 12, R as follows segment A, segment B, segment C, segment E, segment E यह इनके profit and loss दिये हैं आपको निकालना है जी reportable segment कौन सा होगा तो यादे हमने एक condition पड़ी थी जब हमने बोला था segment profit के बारे में तो हमने क्या बोला था देखो जड़ा यह condition एक बार फिर पढ़ते हैं और इसा apply करते हैं absolute amount of segment profit or loss is greater than equal to 10% किसका higher of total absolute profit या total absolute loss of all segment segment के profits अलग कर दो losses अलग कर लो दोनों को जोड़ लो जो भी दोनों में से higher होगा उसके 10% से ज़ादा अब अपने case में losses की बात करो और profits की बात करो profits है जी 780, 1500 और 6000 losses की बात करो 2300 और 4500 तो यह आगया जी 6800 और यह आगया जी कालकोटर पर टोटल करो फटना फटना फट 828 0 दोनों में से कौन सा higher है 828 0 higher है इसका 10% कितना होगा 828 अब जिस भी segment का चाहे उसका profit है या loss है आप उसकी absolute value ले लो जिस भी segment की absolute value इस 828 का जो threshold है इससे जादा होगी उस segment को क्या भोलोगे आप reportable segment जैसे इसका profit है जी 780 इसका है 1500 इसका absolute loss कितना है 2300 4500 6000 जिसका भी amount 828 से जादा है that will be considered as a reportable segment कहना इसे ए को छोड़के बाकी सारे मेरे क्या होगे reportable segment in compliance with nds108 segment profiter loss of reporting segment will be compared किस से compare करेंगे greater of the following all segments in profit उनके total profits है all segment in losses उनके total loss इन दोनों में से higher कौन सा है जी 828 0 जो भी इसके 10% से जादा है वो क्या होगा reportable होगा बाकी सारे reportable नहीं होगे तो हमने आप percentage निकाल दी जैसे हमने किया था वैसे भी कर सकतो है ऐसे भी कर लो 780 divided by 8280 ऐसे हर एक की percentage निकाल लो तो ये percentage आ गई जिसकी percentage 10% से जादा है जैसे इन सब की percentage से 10 से जादा है तो ये सारे किसमें होगे ये सारे reportable segment होगे उपर वाला reportable segment नहीं होगा चले एक question और देखते है ये question basically है जो हमने आपको 75% वाली condition बोली दीना कि जो भी revenue आपका reportable segment का होता है वो total external revenue का 75% या उससे जादा होना चाहिए इस question से हम उस चीज को समझें X limited has identified 4 operating segment for which revenue data is given below आपको ये data दिया हुआ है information दिये segment C is a new business unit and management expects this segment to make a significant contribution to external revenue in coming year आप बताइए आप कौन कौनसे reportable segment लेंगे इंडेस 108 के according तो मेरे दोस्त इंडेस 108 कहता है कि reportable segment कौनसा होगा reportable segment वो होगा जिसका revenue total revenue के 10% या उससे जादा है total revenue कितना है external या internal या दोनो दोनो लिये जाएंगे कितना है जी एक total revenue एक करोड इसका 10% कितना होगा 10 लाग तो जो भी segment जिसका revenue 10 लाग से उपर है वो होगा reportable segment बाकी reportable segment नहीं होगे तो अपने case में A का revenue 30 लाग है D का revenue 54 लाग है तो A will be a reportable segment D will be a reportable segment B और C reportable segment नहीं होगे पहली बात समझ आती है done खतम कहानी but यहाँ पर एक condition है standard कहता है कि जो भी आपका reportable segment है उसका external revenue total external revenue के 75% होना चाहिए तो अगर मैं A और D की बात करूँ total external revenue कितना है मेरे भाई 35 लाग और total segments के external revenue कितना है जी 50 लाग कितना percent हुआ यह 75% नहीं हुआ यहाँ पर कस्ट हो गया जब यह 75% नहीं है तो आपको कोई ना कोई segment all add करना पड़ेगा ठाकि आप external revenue को 75% कर सके अब अगर आप B को add करना चाहते हो तो B को कर सकते हो C को कर सकते हो तो as such कहीं पर भी कुछ भी नहीं लिखा है कोई देखकत नहीं है बट एक चीज जबूर देख लेना कि उसको add करने के बाद 75% की condition क्रॉस हो जाए अब देखो 75% की condition के लिए अगर मैं B को add कर दू तो 6.5 लाग कर turnover बढ़ जाएगा 6.5 लाग कर turnover बढ़ते ही 83% हो जाएगा और अगर मैं C को add कर दू तो 35,000,000 में 8,500,000 और add करोगे तो 43,500,000 हो जाएगा वो भी आपका 80% प्लस हो जाएगा तो दोनों cases में मेरी 25% मेट हो जाएगी तो मैं किसी को भी add कर सकता हूँ कोई challenge नहीं है Since management बोल रही है कि C का जो business है आगे आने वाले सालों में flourish होगा तो ठीक है on a prudent side we can say कि हम क्या क्या दिखाएंगे reportable segment में A दिखाएंगे D दिखाएंगे C भी दिखा सकते हैं Since management बोल रही है कि C दिखा दो C better business है तो हम C दिखा सकते हैं but this is a matter of professional judgment आप दोनों में से कोई भी दिखा सकते हैं कोई दिखा सकते हैं but ऐसा मत कर देना कि जी हम चारों दिखा देते हैं चारों दिखा देंगे तो वैसे भी 75% से उपर चला जाएगा ऐसा करने की जरवत है Standard बहुत clear-gat है पहले आप निखालो reportable segment सिर्व उनी को report करना है but अगर कभी 75% की condition meet नहीं होरी तो एक आदा अगर additional segment लेना है तो ले लेना यह मत करना कि सारे के सारे segment उठा दिखा दिए और डाल दिए और बोला जी 75% की condition meet होगी तो फिर तो reportable segment का concept defeat हो जाएगा ठीक है लो जी threshold 10,000,000 का a exceed कर रहा है d exceed कर रहा है तो यह दोनो reportable है b और c exceed नहीं कर रहे तो reportable नहीं है but a or d का जो turnover है external turnover 70% है तो आपको कम से कम एक segment और add करना पड़ेगा ताकि आप at least 75% disclose कर सको in that case और since management ने बोला है c एक नया business है c के बाद किती percentage हो जाती है 87% हो जाती है तो हम a, c, d को reportable segment दिखा देंगे और b को हम other segment दिखाएंगे ठीक है b को other segment इसलिए दिखाया है जो भी segment आप report नहीं करते हो उन सब को आप club करके other segment में दिखाते हो यह हम अभी आगे discuss करेंगे alternatively आप चाहो तो b को भी segment ले सकते हो b को लोगे तो भी 83% हो जाता है total external revenue तो भी अपने को कोई cost नहीं है ठीक है चले तो एक बार quickly revise करके quantitative criteria को conclude करते हैं तो हमने कहा जो भी आपका revenue है external plus internal अगर वो 10% या उससे जादा है किसके combined revenue of all segment तो आप बोलोगे हंजी reportable segment है आपको report करना है यह नहीं है तो आप दूसी condition check कर लो दूसी condition है कि absolute amount of profit or loss जो भी आपका absolute amount of profit or loss है वो 10% या उससे जादा होना चाहिए किसके इन दोनों में से जो higher है उसके क्या है यह combined reported profit of all operating segment combined reported loss of all operating segment right reported loss loss वालों को combine कर लो profit वालों को combine कर लो तो उनों में से जो भी higher है उसके 10% से जादा अगर है तो segment reportable है नहीं है तो तीसी condition check कर लो मिर भाई क्या आपका segment asset combined asset के 10% से जादा है हमने का है तो तो अच्छी बात है अगर नहीं है तो standard एक चीज और कहता है जो अभी हम थोड़ी दिर बात पढ़ने वाले अगर management को लगता है कि हंजी कोई standard दिखाना चाहिए तो आप दिखा सकते हो कोई challenge नहीं है whether the management believes that the information about a segment would be useful to the user of the financial statement अगर ऐसा है तो आप दिखा सकते हो हमें कोई challenge नहीं है आपको उसे separately दिखाने की जिर्वत नहीं है आप उसको other segment में club कर दो aggregation criteria क्या होता है aggregation criteria कहता है two or more segment may be aggregated into a single operating segment 2 या 2 से ज्यादा segment को आप combine कर सकते हो this is the condition of may आप चाहो तो करो नहीं चाहो तो मत करो कोई mandatory नहीं है ठीक है यह line बहुत clear cut है this is not mandatory आप चाहो तो करो चाहो तो मत करो कोई रिक्कत नहीं है generally इसलिए क्या जाता है otherwise क्या होगा अगर किसी company में माल लो 15 reputable segment है आप उन 15 के 15 को अलग-अलग दिखाने जाओगे तो financial में कितना discloser आ जाएगा तो इसलिए generally जो same type के होते है उनको combine कर दिया जाता है तो standard कहता है कि आप 2 या 2 से ज्यादा segment को combine कर सकते हो अगर यह 3 condition पूरी हो जाती है तो 3 condition क्या है aggregation is consistent with the core principle of index index के core principle के साथ consistent होना चाहिए उसके conflict में नहीं होना चाहिए index का core principle क्या है कि आपको segment information दिखानी है जैसे management उसे देखता है दूसरा आपको इस तरीके से दिखाने है कि users को आपकी जो business activity है और जो आपका economic environment है उसका nature समझ आ जाए उसका financial effect समझ आ जाए मतलब कहीं पे भी वो index के score principle के साथ conflict में नहीं होने चाहिए segments have similar economic characteristics आपके जो segment है उनका जो economic characteristic है financial performance although standard में कहीं defined नहीं है but education material कहता है कि economic characteristic refer to long term financial performance जैसे आपके margins, sales growth, return on asset EBIT, EBIT, price earning ratio अगर यह similar तरीके के हैं अगर long term में similar range में होंगे similar तरीके के हैं तो आप combine कर सकते हो हमें कोई दिक्कत नहीं है तीसरा जो सबसे important condition है दिहान से दिखना the segments are similar segment किस किस चीज में similar होने चाहिए एक तो उन segment में जो products का nature है और जो services का nature है वो same होना चाहिए जो आपका production process है उसका nature same होना चाहिए type and class of customer for their product and services should be similar मतलब जो type of customer हो same तरीके के होने चाहिए the methods used to distribute the product or services should be same जो distribution channel है वो same होना चाहिए nature of regulatory environment जो आपका regulatory environment है regulatory environment means laws and regulations applicable है वो similar होनी चाहिए जैसे laws कहके हो सकते है factory law सकते है labor law सकते है खाने पीने की item पर फसाई के लोह होते है तो वो सारी चीजे similar होनी चाहिए in the different different segments चलिए इस question को discuss करते है यह question aggregation criteria के ऊपर है quantitative criteria पर हम अल्रेड़ी questions discuss कर चुके है xy limited has operations in France, Italy, Germany, UK and India इसका in-in countries में 5 countries के अंदर operation है it wishes to apply aggregation criteria on geographical basis वो geographical basis पे aggregation criteria apply करना चाहती है हमने का okay how will the aggregation criteria apply for reporting segment in the given scenario इस scenario में आप किस तरीके से aggregation criteria को लगा okay तो चलो before मैं इस question पे चलो एक बार aggregation criteria को quickly revise कर लेते हैं aggregation criteria क्या था हमने कहा था आप 2 या 2 से ज्यादा segments को combine कर सकते हो एक segment बनाने के लिए कब कर सकते हो जब वो segments similar nature के हो यह कहा था similar nature का मतलब क्या था हमने कहा था उसकी economic characteristics same हो उसका nature of product same हो nature of production process same हो production channel same हो regulatory environment same हो यही बोला था हमने अगर आपको याद नहीं आ रहा तो एक पर फटा फट reportable segment की video देखिए वहां पर यह already discussed है correct अब question यह पूछ रहा है कि आप aggregation criteria को कैसे लगा होगे तो हम यह कहेंगे ठीक है आपको क्या करना चाहते हो वह बात की बात है पहले आपको यह सारे factors जो हमने बोले हैं अभी आपको चेक करने पड़ेंगे economic consideration वाले product वाले customer वाले distribution channel वाले production process वाले उसके बाद ही आप लगा सकते हो aggregation criteria मान लो यह सारी conditions meet हो रही है मान लो फिर आप आओगे regulation वाले criteria पे अगर आप ध्यान से देखो तो यह countries तीनों Europe की है UK अलग हो गया India अलग हो गया अगर आप geographical basis पे भी इन्हें अलग करना चाहते हो तो आपको Europe की countries को एक बनाना होगा subject to condition की इनकी regulation सेम है सारी situation सेम है UK को एक बनाना होगा आप इंडिया को जर्मनी इटली के साथ merge नहीं कर सकते है Europe की regulation और इंडिया की regulation on any day different है correct तो अगर आप geographical basis लगाना चाहते हो तो पहले आप उन सारे criteria's को check कर लो अगर आपके सारे criteria meet हो रहे है तो फिर आप geographical basis पर बोलोगे कि यह Europe की countries है तो इनको अलग रख लो UK अलग रख लो इंडिया अलग रख लो ठीक है जी यही हम नए हाल लिखा हुआ है कि XY को सारी conditions देखनी है currency risk economic condition exchange regulation सब देखने है considering above अगर फिर भी हम सब meet हो जाता है तो हम बोलेंगे कि आप क्या करो France को Italy को और Germany को since वो European reason में आती है तो आप combine कर दो UK और India को आप अलग से report करो क्योंकि इनका aggregation आप नहीं सकते इनके rules regulation बिलकुल ही अलग है ठीक है जी चलिए एक और question देखते है module का question है बड़े प्यार से देखना ध्यान से देखना बहुत अच्छा question है मज़ा आएगा करके T limited is engaged in transport sector running a fleet of buses at different route T limited transport sector में है और buses चलाता है It has identified 3 operating segments इसने 3 segments identify किये है कौन-कौन से है जी Segment 1 local route Segment 2 intercity route Segment 3 contact hiring The characteristics of each segment are as under आपको तीनों के characteristics दिये हुए है आपसे required क्या है Whether it is appropriate to aggregate segment 1 & 2 with reference to India S108 क्या segment 1 & 2 को हम aggregate कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं चलो characteristics पढ़ते हैं फिर decide करते हैं Segment 1 The local transport authority awards the contract to apply the buses at different route for passenger Segment 1 passengers के लिए है मैं क्या करता हूँ या लिखते चलता हूँ आपके लिए passengers किस ने दिया है Transport authority मतलब कहना इसे government ने आपको दिया है These contracts are awarded following a competitive tender process आपको मिलता है proper tender process के बाद मतलब बिल्कुल अलग तरीके से मिल रहा है Ticket prices paid by the passenger are controlled by the local transport authority जो prices है वो कौन control कर रहा है वो government control कर रही है T limited वो charge the local transport authority on a per kilometer basis T limited क्या करता है local transport authority से per kilometer basis पे कुछ amount charge करता है ठीक है आगे बढ़ते हैं Inter city routes T limited operate buses from one city to another prices are set by T on the basis of services provided Inter city route क्या है उसकी खुद का काम है उसमें क्या है passenger एक state से दूसरे state के हैं यहाँ पर local है यहाँ पर government का roll था यहाँ पर कोई government का roll नहीं है यहाँ पर tender था यहाँ पर कोई tender नहीं है यहाँ price government ने decide किया था यहाँ price government ने decide नहीं किया यहाँ यह government से per kilometer price लेता था यहाँ यह government से कुछ ने रहा customer से ले रहा है सिरफ जो मेरे passengers है वो भी आप different बहुल सकते हो क्योंकि यहाँ पर local लोग है और यहाँ पर intercity वाले लोग है जो एक state से दूसरे state में जा रहे है इतना कुछ पढ़ने के बाद आपको लगता है मुझे इसे combine करना चीए अगर मैं कोशन में बाकी कुछ ना पढ़ू ना तो apparently लग रहा है मुझे इसे combine नहीं करना चीए क्यों क्योंकि मेरे nature of customer अलग है मेरा pricing अलग है मेरी regulations अलग है मेरा process अलग है मेरी pricing अलग है तो कहां से बोलू यह similar nature के segment है जब यह similar nature के segment नहीं है से combine नहीं कर सकते है इसके अलावा question में एक चीए और लिखी थी segment 1 has been showing significant decline in profitability segment 2 क्या कर रहा है एक अच्छी profitability देने लग रहा है with higher margin the management of the company is not sure why is the segment information relevant for user when they should be concerned about the returns from the overall business thus they would like to aggregate segment 1 and 2 for the reporting and operating segment company कह रही है कि देखो मेरा segment 1 अच्छा नहीं चलना मेरा segment 2 अच्छा चल रहा है मैं इन दोनों को combine कर दूँगा तो मेरे picture अच्छी देखेगी नहीं तो देखेगा कि एक business down है एक business up है तो कह रहा है कि segment information में कोई फरक नहीं पढ़ता हो वो overall business को देखना होता है हर segment को देखने की जरुवत नहीं है तो क्या मैं इसे combine कर दूँ आपका जवाब क्या होगा आपका जवाब होगा चीज नहीं आप नहीं कर सकते logic ये हो गई मेरे दोस्त conditions जो हमने already पढ़ लिये यहाँ पर कह रहा है कि आपके product और services तो similar है but customers अलग है इसके अलावा उसने multiple और चीज़े दिये कि किस किस तरीके से हम बोलेंगे अलग है देखो segment 1 में decision to award a contract local authority के पास है सारे prices वगेरा वो set करती है company के पास company is not exposed to passenger revenue risk since contract कौन दे रहा है competitive tender पर मिल रहा है on the other side अगर आप intercity की बात करो where a bus route is economically viable by choosing whether or not to buy the tickets उपर वाले पर आपको कुछ नहीं करना आपको जो government ने दे दिया आपको करना नीचे आप select कर सकते हो कि भाया करना है रूट लेना या नहीं लेना ticket price आप set करते हो but will be affected by customer behavior or feedback T limited is exposed to passenger revenue risk as it sets prices when the customer may or may not choose to pay simple शब्दों में दोनों segment अलग है इसलिए आप उसे aggregate नहीं कर सकते आपके ये criteria meet नहीं होते ठीक है जी चलिए अब reportable segment के ऊपर कुछ miscellaneous points orders करते हो चलते हैं और खतम करते हैं reportable segment को operating segment data not reportable should be combined and disclosed in an all other segment category जो भी operating segment आप report नहीं करने जा रहे है या you can say जो भी reportable नहीं है आप उन सब को क्या करेंगे आप उनको club कर देंगे और एक category बना देंगे other segment की और disclose करेंगे operating segment that do not meet any of the quantitative threshold may be considered reportable and separately disclosed if information about the segment is useful to the user हमें कह रहे हैं कि if management believes अगर management believe करती है कि हाँ जी कोई भी segment users के लिए useful होगा users को बताना चाहिए तो चाहे हो quantitative criteria को meet करे या ना करे आपको disclose करना पड़ेगा क्योंकि management की judgment है कि हाँ जी ये segment आपका critical है इसलिए आपको से users को disclose करना है इसके लाबा an operating segment reported as reportable segment in the immediately preceding year but have not met threshold in current year it can be disclosed in current year if the management believes it is of continuing significance इस point में भी वही management की judgment है management कह रही है कि एक ऐसा segment है जो पिछली बार आपने रिपोर्ट किया था क्योंकि वह आपके quantitative criteria उसको meet कर रहा था इस बार आपने रिपोर्ट नहीं किया क्योंकि उससे quantitative criteria को meet नहीं किया quantitative criteria में क्या आते थे revenue वाली condition, profit वाली condition, asset वाली condition तो management को लगता है नहीं वह इस बार भी disclose होना चाहिए क्योंकि उसकी importance है उसका significance है तो आप उसको भी disclose करोगे इन simple words इन दोनों point में मैं यहीं बोलूँगा अगर management की judgment है कि हन जी कोई particular segment operating segment disclose होना चाहिए चाहिए वो quantitative criteria को meet करे या ना करे आपको उसको disclose करना पड़ेगा and that they will be classified as a reportable segment If an operating segment is identified as reportable segment in current year but not as reported segment in the previous year then segment data for the prior period presented for comparative purpose should be restated होता क्या है जब आप segment information देते हो तो आप current year की information देते हो उसके साथ-साथ आप पिछले साल की information भी देते हो तो अगर किसी segment का आप revenue बता रहे हो तो आपको पिछले साल का भी revenue बताना पड़ता है तो अगर कोई ऐसा segment है जो current year में mandatory हुआ है कि आपको report करना पड़ेगा current year में उसके criteria meet हो गए है पर पिछले साल criteria meet नहीं हुए थे इसलिए आपने पिछले साल उससे disclose नहीं किया था तो जब आप current year में disclose करोगे तो आपको उसके पिछले साल के number भी देने पड़ेंगे तो जब भी ऐसा हो कि कोई नया segment आने लग रहा है तो आपको पिछले साल के numbers पड़ने पड़ सकते है next is आपको कितने number of segment disclose करना है तो standard कहता है कोई limit नहीं है any segment meeting the quantitative criteria should be disclose there are no limits under number of segment to be disclose कोई limit नहीं है कि 2 दिखाने है 4 दिखाने 6 दिखाने जिन्होंने quantitative criteria को meet कर लिया सबको आपको disclose करना पड़ेगा AS17 के अंदर primary segment और secondary segment की condition होती थी INDAS108 में ऐसी कोई condition नहीं है INDAS108 कहता है भाहिया एक होता है operating segment operating segment में से जो quantitative criteria को meet कर देगा वो हो जाएगा मेरा reportable segment उसको मैं financial में दिखा दूंगा there is no condition of primary segment or secondary segment Is an entity required to provide separate disclosure for each of its operating segment? Question is, क्या किसी entity को सारे operating segment की information disclose करनी है तो हमने पहले point पर पढ़ाता जब reportable segment पढ़ाता नहीं, ऐसा नहीं है आपको सिरफ reportable segment की information disclose करनी है, सब की information disclose नहीं करनी Can an operating segment that has never met the quantitative threshold be disclosed separately क्या कोई ऐसा segment जिसने कभी भी quantitative threshold को meet नहीं किया आप disclose करोगे, अभी अभी आपने पढ़ा है हाँ जी, अगर management को लगता है कि वो useful है users के लिए तो आपको सि disclose करना पढ़ेगा ठीक है जी, तो इसके साथ होगे आपना reportable segment close अभी तक हम लोगों ने समझ लिया कि CODM क्या होता है, हमने ये समझ लिया कि operating segment क्या होता है, फिर हमने ये समझ लिया कि उसमें से reportable segment क्या है अब हमें ये समझना है कि हमें reportable segment के बारे में बताना क्या है, what is the disclosure which is required, which is one of the most critical item of this standard चलिए दोस्तो, अब हम आ गए है segments के discloser के उपर कि operating segment India's 108 में क्या-क्या disclosure requirement है अब discloser की जब बात करेंगे तो पहले थोड़ा सा practical देख लेते हैं कि किस तरीके से हमारे देश में बड़ी-बड़ी companyya क्या-क्या चीजे disclose करती हैं तो चलो हमने आपके ले एक्जामपल लिया है जी Tata Motors का Tata Motors की annual report देखते हैं थोड़ी सी ढूनते हैं और देखते हैं इन्होंने किस तरीके से segment को report किया है उसके बाद आएंगे theory content के ऊपर ठीक है लो जी मैं गया Tata Motors की annual report पे मैंने search किया यहां पे आपके आगे segment reporting यह search कर रहा है अभी segment report चलो आगया जी segment report अब बड़े ध्यान से देखना शुरू करना और समझना शुरू करना जैसे ही आपको इनकी presentation समझ आ जाएगी उसके बाद जब हम company है primarily involved है automotive segment में और automotive segment में क्या क्या आता है उसने वो बताया और company segment के बारे में बताया कि company के 2 segment है commercial vehicles and passenger vehicles तो basically उसने क्या किया आपने passengers vehicle को एक साथ बताया passenger vehicle के segment में दूसरा उसने सारे commercial vehicle को commercial vehicle के segment में बताया ठीक है तो this is called the general content general means आप जो basic चीजे बताते हो अपने segment के बारे में कि आपके segment क्या है किस तरीके के है segment में क्या आता है आपका business का nature किस तरीके का है आपने segment कैसे identify की है तो वो चीज़ आती है जी general knowledge के बारे में कि segment की general knowledge आप यहाँ पे देते हो उसके बाद आप क्या करते हो आप देते हो जी हर segment की detail जैसे ये है commercial vehicle का segment ये है passenger vehicle का segment इसके बाद है जी corporate या unallocable this represent वो चीज जो आप या तो operating segment नहीं है या वो चीज जो आपके reportable segment नहीं है वो सब चीजे others या unallocable की category में आ जाती है जैसे हमने बोला था corporate office corporate office आपका क्या operating segment होता है हमने कहा था जी नहीं operating segment नहीं होता तो वो किस में आएगा जी unallocable में कोई भी ऐसी detail कोई भी ऐसा segment जो quantitative threshold को meet नहीं करता plus management भी कह रही है कि हांजी इस segment को हमें report नहीं करना वो भी कहा हैगा जी corporate या unallocable में तो कोई भी चीज जो reportable नहीं है या जो operating segment नहीं है वो सब यहां पर आता है ठीक है तो यह हो गया commercial vehicle यह passenger vehicle जो आपके दो main operating segment है बागी सारी चीज़े आपने इहां डाल दी पहले आप देते हो जी revenue की detail revenue में external revenue कितना है inter segment या intra segment revenue कितना है external revenue मतलब जो बाहर वालों को आपने समान बेचा inter segment मतलब अगर एक segment दूसरे segment को कोई समान बेचता है जैसे commercial vehicle ने अगर passenger vehicle के department को कुछ भी sell किया है या passenger vehicle के segment ने commercial vehicle के segment को कुछ भी sell किया है तो यहां आता है तो यह आपने external revenue इसका लिखा, यह इसका लिखा, बाकी जो बच गया वो आपने यहां लिखा, मत्तब इन दोनों segment के अलावा जो भी बचा हो यहां गया अब यहां पर क्या क्या आ सकता है, यहां पर सोचो, जैसे corporate है, corporate में आपके पास bank account हो सकता है, savings होगी, fixed deposit करा सकते हो, उस पर कुछ interest मिला है, तो वो यहां पर मिल सकता है, अगर आपने कहीं पर investment करी है, तो उससे कुछ dividend मिला है, कुछ gain वगरा है, तो वो यहां पर आ सकता है, ठीके जी, यह जो number है, this should ideally match with your entity का जो financial के अंदर revenue आ रहा होगा, उससे match करना चाहिए, क्योंकि segment की requirement होती है, कि पहले आप segment का revenue देते हो, उसके बाद आप उसको reconcile करते हो, company का जो total revenue है, उससे, तो चलो, लगे हाथ में आपको वो भी दिखा देता हूँ, this 47031.47 शुड भी, इसके standalone का revenue, लीजे, मैं फटाफट इनके revenue पर jump मार के आपको लेके चलता हूँ, यह आएगा यहाँ पर, इनका revenue आएगा, panel के अंदर, यह देखिए, this is revenue from operation, this is 47031.47, total से tally हो गया, correct, चलो, तो आपको एक चीज़ समझाई कि जो भी आपका segment होता है, आपको उस segment से related क्या क ही है, और उसको total से reconcile करना है, total से match कराना है, जो भी मैं बोल रहा हूँ, बड़े ध्यान से सुनना, समझना, एक तो जब आप इसको practically apply करेंगे, चाहे as an auditor, चाहे as an accountant, तो आपको undoubtedly तब help रहेगी, और जो मैं आपको बताने लग रहा हूँ, इस से हमारा पूरा concept भी build हो जाए है, उससे match करेंगा, फिर आपको दिखाना है जी segment result, segment result before other income, excluding incentive, finance cost, forex loss, exceptional item, tax, etc, generally क्या होता है, आपको segment का profit before tax दिखाना होता है, अब होता क्या है, foreign exchange loss हो गया, finance cost हो गया, other income, ये चीज़े बाटी जानी थोड़ी से मुश्किल हो जाती है, किसी particular segment पर, इसलिए इसको allocate अगर CODM किस तरीके से देखता है, तो हमने basically अगर मैं simple शब्दों में बोलूँ, तो this is segment profit before tax एकस तरीके से, ये इसका है, ये passenger vehicle का है, ये others जो बचे थे, उनका है, फिर आप इसको किस से ये total हो गया, इस total को आप reconcile करोगे, जो आपकी company का profit and loss before tax आएगा, आप उससे reconcile करोगे, कैस से reconcile किया, ये आपके segments हो गए सारे, ये आपने का other income इतनी है, foreign exchange इतना है, finance cost इतनी है, foreign exchange इतना है, exceptional gain loss इतना है, तो आपका जो total number आया है, this is 2312.57, this should ideally match with the profit or loss before tax of your financial statement, देखना चाहेंगे, लो देख लो, आपको वो till कर रहा है, तो भी दिखा देते है, सीधे चलते हैं इनके profit and loss पर, लीजे, ये आगया cash flow, cash flow के उपर आता है आपका profit and loss before tax, देखें कितना है, 2312.57, this is profit and loss before tax, इससे उसने match करा दिया, मैं वापस लिके आ रहा हूं नीचे आपको, इस annual report का खुद भी चाहें तो एक बर scroll कर सकते हैं, कोई रिक्कत नहीं है, देखें, 2312.57, तो अपने को यहां से समझ आया, कि अपने को हर segment का profit before tax तो दिखा नहीं है, बट अगर CODM कुछ और देखता है, EBIT देख रहा है, EPIT देख रहा है, तो हमें वो भी दिखाना पर सकता है, that depends कि CODM क्या देख रहा है, हम आन रहे हैं, यहां पर CODM profit and loss before tax देखता है, तो इन्होंने profit and loss before tax दिखाया, फिर हमने उसको entity के profit and loss before tax से reconcile किया, ठीक है, इसके अलावा, standard कहता है, आपको जो भी आपके, आपने यह segments लिखे हैं, आपको बताना है कि कितना depreciation का खर्चा है, amortization का खर्चा है, कितना capital expenditure आपने किया है, हर एक segment के अंदर, तो यह तो हो गया, आपका revenue और P&L से related चीज़े, फिर आप बताते हो, segment asset के बारे में, और segment liability के बारे में, हमेशा याद रखता है, जो भी चीज़े आप इसमें दिखा रहे हो, segment revenue, segment profit and loss, segment asset और segment liability, आप चारो को entity के, मतलब company के, जो balance sheet और P&L में total दिख रहे हैं, उनसे भी tally करोगे, जैसे आपने का segment asset, तो आप अभी दिखा देता हूँ थोड़ दिर में, इसके बीच में reconciling item है, asset held for sale, कोई भी investment है वो, other investment, taxes, corporate unallocable assets, ऐसे assets जो आपने कहीं पर allocate नहीं कर पाए, वो सारे लिखने के बाद आपने company के total assets से tally किया, फिर आपने segment की liability दिखाई, ये segment की liability है दोनों की, फिर उसको आपने company क total liability से tally किया, इसके अंदर आपने borrowings डाला, current liability, defer tax और corporate unallocable liabilities, generally क्या होता है जैसे borrowings है, borrowings आप company level पे लेते हो, तो company level पे है तो पूरी company से related हो जाती है, इसलिए आप उसको allocate नहीं कर पाते, taxes है, defer tax हो, current tax हो, ये entity level पर होता है, company level पे होता है, इसलिए आप उसे allocate नहीं कर सक अगर आप किसी particular segment से related अगर borrowing लेते हो, तो आप allocate कर सकते हो, that depends on facts, cases and circumstances कि किस situation में आप है, ये चीज़ याद रखेगा, तो अगर आप allocate नहीं कर सकते हो, तो आपको उसे reconciling item में दिखाना पड़ेगा, तो अभी तक जो भी चीज हमने देखी, उससे crux ये निकल कर आया है, क इसमें आप अपने segment के बारे में बताएंगे, कि आपका segment किस तरीके का है, सारी information वो बताएंगे, फिर आप हर segment से related revenue बताएंगे, internal, external दोनो, profit and loss before tax, कम से कम इतना तो बताएंगे, बट अगर आपका CODM कुछ और देख रहे हैं, तो आप वो बताएंगे, जैसे EBIT या EBIT तो ये टैली भी कराना है, तो चलो लगे हाथ में आपको ये टैली करा देता हूँ, कि ये जो total asset आ रहे हैं, ये balance sheet के total asset होगे, और ये जो total liberty आ रही है, ये balance sheet की total liberty होगी, नमबर देख लो धियान से 65059.66, और 46003.69, चलो जी, balance sheet और P&L पर आ जाते हैं, इनके state forward, वैसे लाबर आपने total asset किते हैं, 65059.66, और अगर मैं total liability की बात करूँ, तो total liability क्या होगा आपका, total liability होगी मेरे दोस्त, non current liability plus current liability, liability में वो shareholder fund को नहीं लेके चलता, अलग रखके चलता है, आप चाहते तो उसे दिखा सकते थे, चाहो तो नहीं दिखाओ, ऐसी कोई mandation नहीं है, तो अगर आ आप इन दोनों का total करो, 1975, 2.14, और 2625, 1.55, तो आपका उस liability के total से match हो जाएगा, ठीक है, तो ये तो हमने आपको segment दिखा दिया, अब segment में क्या होता है, जैसे ये current year है, ये March 21 का year है, similarly आपको पिछले साल के भी दिखाने पड़ेंगे, क्योंकि comparative number तो देने पड़ते हैं, त कोई segment की सारी detail जो आपने ऊपर देखी थी, बटे ये पिछले साल की है, याद करो हमने एक चीज discuss करी थी, कभी भी ऐसा हो कि अगर आपका कोई नया segment आजाता है, जो पिछले साल नहीं था, तो आपको पिछले साल के number बदलने पड़ते हैं, क्यों, माल लो, यहाँ पे corporate या और disclose करनी पड़ती है, which is this, आपका within India, within India मतलब जिस country में आप based हो, अब Indian companies है सारी, तो सारी इंडिया में based होगी, तो, इंडिया में आपका कितना amount है, और इंडिया से बाहर कितना amount है, किस चीज का, ध्यान से देखना, net sales to external customer, by location, इंडिया मतलब जो भी आप external sales कर रहे हो, इंडिया में कितनी है, इंडिया से बाहर कितनी है, non-current asset, non-current asset में क्या-क्या, property plant equipment, ROU asset, मतलब leases, right of use assets, leases होती है, intangible assets, other non-current assets, goodwill, तो, इंडिया में कितनी है, इंडिया से बाहर कितनी है, यह आपको दिखानी पड़ेगी, current year और previous year दोनों की, इसे कहा जाता है, मेरे दोस entity-wide disclosure, और you can say, information concerning principal geographic areas, geographic area से related बोल लीजे, या फिर आप इसे बोल दीजे, entity-wide disclosure, हर company को entity-wide disclosure तो देना है, मतलब external revenue को bifurcate करना है, इंडिया में कितना है, इंडिया से बाहर कितना है, non-current asset other than deferred tax, financial instrument, pension assets, इन सब चीजों को छोड़के, जो non-current asset बसते हैं, आपको उसका disclosure देन है, तो overall ये disclosures होते हैं, जिसके अंदर आपका segment का disclosure आगया, और entity-wide disclosure आगया, current year का और previous year का दोनों का होता है, ठीक है, entity-wide disclosure में आपको थोड़ा सा और detail दिखा देता हूँ, ये तो था इनका stand-alone financial, stand-alone financial statement, चलो मैं आपको consolidated financial statement पे लेके चलता हूँ, वो और बहुत प्यारे way में disclosed है, ये देखिए, consolidated financial statement में, segment reporting, ये देखो, ये general information इन्होंने दी, general information में इन्होंने सब लिखा कि किस तरीकी का business है, क्या है, कैसे है, automotive, others, segment को कौन review करता है, हमने बोला था न, CODM को जो आप provide करते हो, CODM जो review करता है, वो ही होना चाहिए, देखो, यहाँ पे लिखा ह नोट आपको और दिखाना चाहूँगा, ये देखिए, हमने बोला था, entity-wide disclosure, ये लीजिया, इसमें आप external revenue दे रहे हो, मतलब, geographic area wise, इंडिया और इंडिया से बाहर कितना कितना है, तो standard ये कहता है, अगर बाहर के देशों से, आपका किसी particular देश से material amount है, तो आपको उसे अ नंबर देखो कितना बड़ा है, यूके से देखो कितना बड़ा है, तो आपको ना, इंडिया और इंडिया से बाहर जिन-जिन का है, आपको external revenue बताना है, अगर किसी बाहर के देश का नंबर बढ़ा है, तो आपको वो बताना होता है, इसके एलावा non current asset का आपको डीटेल तो आपको बताना पड़ेगा और जो चोटे-चोटे देश के नंबर है, जादा बड़े नहीं है, वह आप एक कम्माइन करके अधर्स में, जैसे रेस्ट अव्ड वर्ड है, उसमें दिखा सकते हो, तो यह तो हो गया, सेल्स का नंबर, यह नॉन करना पड़ेगा, इसके तो अगर अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट के आपके सेल्स है, तो आप प्रोडक्ट वाइस भी मोटा मोटा बता सकते हो, बट अगर मैं अस्टेंड अलोन तो एक बार सेल्स के सब्सागा, और कमर्स्चल वहिकर और पैंसेंजर वहिकल थें, जो रिवेन्यू आपने अलर इन्होंने disclose करी है, यह देखो, हमने बोला था revenue आप disclose करोगे, external और intersegment revenues, फिर total revenue आगया, यह आपका profit before tax आगया, फिर यहाँ पर आपने, देखो, यहाँ पर इसने बोला है कि borrowing को इसने allocate कर दिया, वहिकल के लिए यहाँ पर इतना है, हमने बोला था अगर borrowing आपकी किसी particular department से related ह किसी segment से related है, तो आप allocate कर सकते हो, तो since, consolidation में क्या किया, इसने का automotive and related activity, automation में, automotive activity में सब आ गया, तो उसमें जितनी भी borrowing थी, उसमें डाल थी, फिर profit before tax को reconcile किया, company के profit before tax से, यह इसने सारी reconciling item दिखाई, फिर इसने depreciation दिखाया, capex दिखाया, यह बहुत अच्छी चीज नहीं देखी थी, stand alone में, आप जो joint venture या associate का profit होता है, वो record नहीं करते हो, वो आप अपने consolidated financial statement पे record करते हो, by equity method, जब आप consolidated financial statement पढ़ोगे, तो वहाँ देखोगे, तो standard कहता है कि, जो भी आपका equity accounting से, JV या associate से profit आ रहा है, आपको वो दिखाना होता है, फिर आपने segment asset दिख है, उसको फिर आपने total liability से reconcile किया, ठीक है जी, तो ये होता है, मोटा मोटा आपका segment का disclosure, अब साथ साथ आपके दिल में ने एक सवाल और आना चाहिए, सवाल यह है कि, हमने discuss किया था, कि जब भी आप consolidated financial statement और stand alone financial statement अपनी annual report में, या financial report में, प्रेजन कर रहे होते हो, तो segment की requirement सिरफ consolidated financial statement पर होती है, correct, बट हमने साथ साथ एक और चीज सोचो, हमने एक और चीज discuss करती है, हमने काते है, mandatory नहीं है, कंपनी चाहे तो stand alone में discuss करना है, तो कर सकती है, कोई challenge नहीं है, correct, चलो हम आपको साथ साथ एक बार Reliance की balance sheet भी दिखा देते है, this is Reliance Industries Limited, Integrated Annual Account 2021, Logi Segment का disclosure, यह देख लो, note number 38 पढ़ लो, as per India's 108, segment information has been provided under the notes to consolidated financial statement, यह है इसकी मेरे दोस्त, कौनसी financial statement, यह लिखा हुआ, stand alone financial statement, तो stand alone में इनोंने लिखके दिया है, कि हमने इसको कहा प्रेजेंट किया है, consolidated financial statement प्रेजेंट किया है, stand alone में हम प्रेजेंट नहीं करें, तो हमने यही आता, कि अगर आप दोनों प्रेजेंट कर रहे हो, तो mandatory नहीं है, आप चाहो तो करो, चाहो तो मत करो, ठीक है, चलो, अब एक बार जो भी चीज हमने अभी तक देखी है, एक बार हम उसका theory content भी cover कर लेते हैं, चलिए, अब बात करते हैं, कि standard में क्या-क्या disclosure given है, वैसे तो हम लोगोंने टाटा मोटर्स की balance sheet से, annual report से, काफी अद तक disclosure को समझ लिया है, अगर मैं broadly बात करूँ ना, तो 90% से भी मिलने वाला content यहाँ पर बे, 50% का कुछ फरक है, जैसे measurement basis पर और एक दो चीजों पर, तो वो अभी discuss कर लेते हैं, आपको क्या-के चीजे disclose करनी है, आपक को हर segment से related कुछ information disclose करनी है, जैसे segment assets, segment liabilities, segment profiter loss, and segment revenue, and their measurement basis के आपने उसे कैसे measure किया है, अब आप सूचोगे कि आपको annual report में measurement basis नजर नहीं आया, जनल ही क्या होता है, कि जिस तरीके से आप accounts बना रहे हो, जिस तरीके के आपकी accounting policy है, आप segment भी उसी तरीके से measure करते हो, इसे अलग से कुछ दिखाने की जरवत नहीं पड़ती, बढ़ अगर कभी अलग होता है, तो आपको अलग से दिखाना पड़ सकता है, third is, reconciliation of segment amount with total amount reported in financials, जो भी financial statement में total amount आ रहे है, segment के total amount को उनसे reconcile करना है, and last is entity-wide disclosure, ये हम अल्रेडी पढ़ चुके है, चलो, अब इन चारों के उपर बात करते हैं, अगर मैं general information की बात करूँ, तो आपको बताना है, factors used to identify entities reportable segment, कि इस-किस चीजों के basis पर आपने अपने segment को identify किया, क्या judgment use करिया, अगर आपने aggregation criteria लगाया है, कौन-कौन से operating segment जो aggregate हुए है, और कौन से economic indicator है, जो आपने assess किये है, what are your type of product or services जिनसे आपक revenue आ रहा है, यह चीज़े आपको बतानी होती है, अगर मैं बात करूँ, segment से related आपको क्या-क्या बताना है, आपको revenue बताना है from external customer, अब यहां पे बहुत बर confusion हो जाती है, external का क्या मतलब है, external does not mean foreign से, या बाहर के देश से, external means company के बाहर से किसी भी बंदे को कुछ समान बेचा रहे हैं, जो भी गाड़ी बेच रहे हैं, trucks बेच रहे हैं, that is external customer, revenue from other operating segment, interest segment revenue जो भी आपका होता है, मतलब एक segment जैसे passenger vehicle ने, commercial vehicle को कुछ बेचा है, तो वो आपको दिखाना होता है, interest revenue कितना है, interest expense कितना है, अगर आप allocate कर सकते हो, तो दिखाएंगे, depreciation, amortization expense, अगर कोई material item है, income and expense की बहुत बड़ी item है, तो वो दिखानी होगी, हमने बोला था, अगर आपको कोई भी profit आ रहा है, joint venture से, या associate से, equity method की accounting पर आपको दिखाना पड़ेगा, income tax expense की हमने बात करी थी, कि अगर आप allocate कर सकते हो, तो दिखाऊगे, generally allocate नहीं हो पाता, क्योंकि या entity level पर होता है, material non cash item other than depreciation and amortization, अगर कोई material non cash item है, provisions वगएर आपने कुछ बनाया है, तो आपको board disclose करने पड़ेंगे, income tax की हमने बात कर ली, generally आप allocate नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो entity level पर होता है, interest revenue और interest expense को generally अलग दिखाया जाता है, आप net off नहीं करते हैं, but आप net off कर सकते हैं, अगर COD CODM उसे net off करके देखता है, और आपका interest major revenue है तो, not netted off, unless major revenue जो है आपका interest से आता हो, और CODM net करके उसे review करता हो, इसके अलावा आपको additions दिखाने होते हैं, non current asset के, non current asset कौन से, other than financial instrument, deferred taxes, or net defined benefit asset, इन तीनों को छोड़के, जो non current asset बचके, कौन से बचते हैं, Tata Motors की जो हमने आपको बताए थी, annual report में, याद करो क्या क्या था, PPE, intangible, ROE, asset, other non current asset, वो सारी चीज़े आती हैं, तो आपको capital expenditure बताने एक तरीके से, PPE के, intangible के, addition का क्या मतलब होगा, PPE में क्या addition होता है, CAPEX ही होता है, capital expenditure होता है, तो आपको वो चीज़े बतानी है, अगर आपने कोई associate या joint venture में कुछ investment करी है, and that is allocated to a particular segment, तो आप disclose करेंगे, generally ये भी entity level पर होती है, इसलिए आप क्या करते हो, उसे company level पर disclose करते हो, next चीज़ आती है, measurement basis, measurement basis मतलब जो भी आपने segment में amount report किया है, चाहे revenue है, चाहे profit and loss है, आपने किस तरीके से उसे measure किया, कैसे calculate किया, आपने अग किस price पर किया है, तो generally क्या होता है, जो भी company के accounting policy होती है, जैसे revenue जो भाहर के लोगों को sale हो रहा है, जिस price पर, external customer को sale हो रहा है, उस price पर record होता है, transaction price पर record होता है, तो segment में भी generally measurement सेम ही तरीके से होता है, तो accounting policy जो आपकी है, आप segment भी generally वैसे ही बनाते हो, generally, बट अगर से बनाओगे, measurement basis अगर आपका अलग है, क्योंकि CODM अगर अलग तरीके से देखता है, तो आपको बताना पड़ेगा, इसका एक और simple example हो सकता है, जैसे inventory है, inventory आप FIFO पे value कर सकते हो, weighted average पे value कर सकते हो, correct है, अब माल लो आप financials के लिए, company की policy है, FIFO method लगाना, but आपके CODM कह सकते हैं, क्योंकि standard यही बोलता है, CODM के according आपको disclose करना है, core principle तो यही है, तो कभी भी अगर ऐसा होगा, measurement basis अलग होगा, तो आपको बताना पड़ेगा, कि उसका reconciliation दिखाना पड़ेगा, और यह state करना पड़ेगा, कि हा, measurement basis अलग है, और this is the reconciliation, the amount reported for each segment item, reported, should be on the same measure as reported to CODM, for the purpose of making decision about allocating resources to segment and assessing the performance, जो भी amount आप segment में दिखा रहे हो, operating segment में, वो वैसे ही दिखा होगे, जैसे आप CODM को दिखाते हो, if amount are allocated to reported segment profiter loss, asset or liability, those amount should be allocated on reasonable basis, अगर आप कभी भी कोई खल्चा या asset liability, अपने segment पे अलोकेट करते हो, दिखाने के लिए, तो जो allocation का तरीका होगा, वो reasonable ह reasonable interest, ऐसा नहीं होगा कि देखो, माल लो कोई management fees का खर्चा है, अब आपका एक profit में, दूसरा segment loss के अंदर, आपने का जिस segment में profit है उस segment में management fees का खर्चा दिखा दिखा, तो वो गलत होगा, जब भी आप even CODM को भी अपने segment result दिखा रहे हो, segment asset liability दिखा रहे हो, तो आप एक reasonable basis लोगे खर्चे को allocate करने के लिए, बहुत सारे ऐसे खर्चे होते हैं, जो directly relate नहीं करते हैं, बट आपको allocate करने होते हैं, याद है आप लोगों ने costing के अंदर, जब आप intermediate में तो overheads पढ़े थे, overheads को भी आप service department के खर्चे को production में allocate करते थे या नहीं करते थे, करते थे, similar तर CODM is provided with more than one measure of profit and loss, अगर CODM को एक से जाधा measure दिखा रहे हैं, मतलब EBIT भी दिखा रहे हैं, EBITDA भी दिखा रहे हैं, PBT भी दिखा रहे हैं, या you can say, profit निकालने का एक X तरीका है, जिसमें आपने FIFO की तरह उसे calculate किया, inventory को फिर profit निकाला, एक में आपने inventory को वेटे अवेट की तरह calculate किया, फिर profit निकाला और फिर CODM को दिखा रहा है, क्योंकि standard कहता है कि CODM के तरीके से आपको दिखाना है, बट जब भी आप CODM को multiple तरीके से दिखा रहे हैं, तो आप वो वाला basis ले ले लेना, जो आपके financial से in-line है, जैसे हम ने का, आपने बोला कि आपने CODM को FIFO method से भी inventory calculate करके दिखाई, आपने उन्हें weighted average से भी calculate करके दिखाई, financial में आप FIFO दिखाते हो, तो आप कौन सा method ले लोगे, FIFO वाला method आपके financial से in-line है, तो आप FIFO वाले method से जो भी CODM को दिखाया है, आप segment में दिखा देना, management must decide which measure is most consistent with its financial statement and disclose that, next is reconciliation, यह हमें पता है हमने कहा था, segment revenue को entity के total revenue से reconcile करना, segment PBT को profit before tax को entity के profit before tax से, segment asset को entity asset से, segment liability को entity की liability से, अगर segment में आपने कोई material amount दिखाई है, तो entity का total material amount है, उससे reconcile करना है, यह चीज़ और देख लीजए, generally तो हम क्या करते है, profit before tax को profit before tax से reconcile करते है, क्यों क्योंकि taxation आप generally allocate नहीं करते हो, but अग अगर आपने text को भी allocate किया है segment पे, तो आपको segment का profit before text नहीं, आपको segment का profit after text दिखाना पड़ेगा, तो since आप segment का profit after text दिखा रहे हो, तो आपको उसे किस से reconcile करना पड़ेगा, entity के profit after text से, generally majority of the time, text is not allocated, इसलिए profit before text दिखाना पड़ेगा, उसको profit before text से reconcile किया जाता है, बट अगर आप text को भी allocate कर रहे हो, यहीं लिखा हुआ है यहाँ पे, खुद पड़ लीज़े एक पर, तो आपको profit after text दिखाना पड़ेगा, अब since आपने segment का profit after text दिखाया है, तो entity के profit after text से भी reconcile होगा, items which are not reportable as operating segment, can be disclosed as unallocated, और उसको reconciling item बना के आप दिखा सकते हो, यह चीज़ हम already discuss कर चुके हो, कौन कोल सी चीज़ है, reportable नहीं होती, SEO operating segment जो reportable नहीं है, मतलब उसने quantitative threshold cross नहीं किया, या कोई unallocable item है, जैसे corporate office या head office के खर्चे या share capital, etc. जो भी आपकी material reconciling item होती है, वो आपको अलग से दिखानी होती है और describe करनी होती है, याद करो, जब हम Tata Motors के annual report देख रहे थे, तो अपने देखा था, जब आप segment liability को total liability से reconcile कर रहे हो, तो आपने लिखा था, एक borrowing, डूसरा taxes, तीसरा, चौथा था आपका, others, और तीसरा शायद आपका था, deferred benefit था या फिर deferred tax था, कुछ था ऐसे, I don't exactly remember, तो आपने क्या किया, जो item material थी, वो तो अलग से दिखा दी, जैसे borrowing material था, वो दिखा दिया, taxes material item थी, वो दिखा दी, बाकी सब आपने others के अंदर club करके, दिखा दिया, तो यही standard कहना है, कि जो भी आपकी material item है, वो आपको अलग से दिखानी है, बाकी सब आप others में, club करके दिखा सकते हो, अब बात करते हैं, जी entity-wide disclosure की, तो entity-wide disclosure में क्या आता है, this to be disclosed by all entities, चाहे आपका segment हो, एक हो, multiple segment हो, कितने भी segment हो, even segment नहीं भी है, आप सिर्फ एक ही चीज़ का काम करते हो, तब भी आपको entity-wide disclosure दिखाना है, presented only if it is not presented as a part of, reportable segment information, अगर यह चीज़ आपने segment में present नहीं करी है, तो आपको present करनी है, जैसे, अगर याद करो, Tata Motors में, जब आप stand-alone disclosures देख रहे थे, वहाँ पे आपने 2 disclosures देखे थे, क्या revenue और non-current asset का bifurcation, वहाँ पे आपने product और services का revenue नहीं देखा था, जो आपने consolidated में देखा था, एक बार आप annual report और previous video को जा के देख सकते हो, इसलिए नहीं देखा था, क्यों, क्योंकि आपने stand-alone में क्या था आपका segment, commercial vehicle और passenger vehicle, वो तो आपने ऊपर, जब आप segment दिखा रहे थे, वहाँ दिखा ही दिया था, correct or wrong? जब हमने discuss किया था, consolidated में, हमने दिखाया था आपको क्या, entity-wide disclosure में, उन्होंने multiple चीज़े दिखाई थी, चलो, let me take you directly over there, यह देखिया, इससे आपको और clear हो जाएगा, यह देखो, जब आप information प्रेजेंट कर रहे थे, तो यहाँ पर आपने product services की information, अलग-अलग दी थी, बर जब आप यह consolidated था, जब आप stand-alone देख रहे थे, let me just search segment reporting for you once, जब आप stand-alone देखोगे ना, तो वहाँ पर अलग से नहीं दिख रहा हो, क्यों? देखो, यहाँ पर देखो, net sale दिखाई, non-current asset दिखाई, अब यहाँ पर क्यों नहीं दिख रहा हो, क्योंकि हमारी sale, दो ही चीज़ों से है, passenger vehicle, commercial vehicle, वो उपर दिखाई दिया मैंने, यह देखो, यहाँ इखाई गया revenue, इसलिए मुझे अलग से दिखाने की जरुवत नहीं है, ठीक है? तो यही लिखा हुआ है, कि अगर आपने उसमें present कर दिया है, तो आप present मत करो, बट नहीं किया है, तो अलग से दिखाऊ, information किसके से related आएगी, product services से related आएगी, geographic area से related आएगी, जिसमें आप दो चीज़े देते हो, एक revenue, दूसरा non-current asset, तीसरा आपको एक और important information देनी होती, यह वहाँ पर नहीं थी, this is information about major customer, अगर कोई बहुत बड़ा customer है, जिससे आपका significant revenue है, तो आपको उसकी information भी disclose करनी है, क्या है, थोड़ी देर में देखते हैं, product services हमें समझा गया, geographical area भी हमने देख लिया था, कि आपको bifurcate करना है, revenue को और non-current asset को किसमे, country of domicile, जिस country में आप बेशते हो, आप सिंसारी इंडिन कंपनी है, तो आप इंडिया में बेशते हो, इसलिए विदिन इंडिया और आउटसाइड इंडिया आपको दिखाना है, non-current asset आपको दिखाने है, non-current asset में क्या नहीं दिखाना, financial instrument, taxes, post employment benefits, insurance contracts के राइट, यह नहीं दिखाना है, तो बेसिकली दिखाना क्या है, PPE, intangible, other NCA, ROU, वो दिखाना है, अगर revenue और non-current asset, किसी भी foreign country से material amount है, तो आपको वो दिखाना है, यह हमने consolidated financial statement, जब देख रहे हैं थे, information about major customer, अगर कोई भी ऐसा customer है, जिसके आपका revenue 10% से जादा है, तो आपको यह बताना पड़ेगा, कि देरार customer जिन से हम 10% से जादा revenue जिन से आता है, plus कितना revenue आता है, कौन से segment से related है, यह बताना है, identity of the customer is not required, आपको customer का नाम बताने की जरुवत नहीं है, then disclose this fact, give amount of revenue, segment, किस से हो customer related है, identity of the customer is not required, ठीक है, तो यह हो गए मेरे दोस्ट, सारे के सारे आपकी disclosure requirement, broadly speaking, तो जो चीज़ आपने Tata Motors की annual report में देखी थी, आप क्या करें, एक दो annual report और निकाल ले, Reliance Industries निकालने, Tata Motor निकालने, इन दोनों को देख लेंगे ना, तो आपको यह शायद disclosure पढ़ने की जरुवत भी नहीं पड़ेगी, इन दोनों companies, जो देश की बहुत बड़ी companies है, उन्होंने सब कुछ का रखा है, ठीक है जी, चलिए, अब फटा-फट हम लोग कुछ miscellaneous points जो अपने closing points से उनको cover करते हैं, और standard को conclude करते हैं, पहले चीज, operating segment जो subsidy ने report किया है, it can be different from the operating segment जो किस से report किया है, parent company ने, parent company में जो segments से अलग हो सकते हैं, subsidy company के segments से अलग हो सकते हैं, आप Tata Motors की जो हमने annual report discuss करी थी, जैसे महलो मेरी company है, जो से bread ही बेचती है, चाहे 200 gram bread, 400 gram bread, 500 gram bread, मतलब packets अलग अलग है, बट बेचती से bread से और कुछ नहीं बेचती, मतलब मेरा एक ही segment है, अब क्या मैं segment reporting करूँगा, और वेस्टी बात है, एक ही segment में अलग-अलग तो कुछ report कर नहीं सकता, बात ही नहीं सकता, तो क्या मुझे कुछ नहीं disclose करना, standard कहता है, ऐसा नहीं है, अगर आपका सिर्फ एक ही product है, आपके कोई segment नहीं है, तो सिर्फ आप क्या करोगे, entity-wide disclosure कर दो, entity-wide disclosure में तीन चीज़े आती थी, याद करो, अगर कोई major customer है वो, product services से कितना turnover है वो, तीसरा revenue और non-current asset, कितना आपका country of domicile मतलब इंडिया में है, और कितना इंडिया से बाहर है, वो बताओ, in case both business product and geographical segment meets definition of operating segment, अगर आपका products, मतलब मालो जैसे commercial vehicle और passenger vehicle, और geographical segment मतलब इंडिया, इंडिया से बाहर, इंडिया हो गया, USA हो गया, यूरोप, ये दोनों ही आपकी operating segment की definition को meet कर जाएं, अभी कैसे meet करेंगे, operating segment क्या होता था, याद करो थोड़ा सा, operating segment होता था मेरे दोस्त, business होना चाहिए, CODM review करे, discrete financial information हो, अब हो सकता है, दोनों में condition satisfy हो रही हो, product में भी हो, geographical segment में भी, correct or wrong, geographical segment मतलब, जब आप देश के according, state के according segment करते हो, हो सकती है meet, तो क्या किया जाए, तो आपको याद करना पड़ेगा, इस standard का core principle, core principle क्या था, core principle था कि आपको, segment ऐसे disclose करना है, कि users और stakeholder, आपके business activity और economic environment को बारे में, समझ सके, वो उसका nature और financial effect जान सके, correct, तो what is the best way, ताकि वो समझ जाए, आपको ऐसे disclose करना है, तो चाहिए आप product भी कर सकते हो, geographical segment भी कर सकते हो, then, entity should disclose in such a way, this is way, to disclose information to enable users of its financial statement, to evaluate nature and financial effects of the business activities, in which it engages, and economic environment in which it operates, सिंपल सी बात है, आपको ताब आपना core principle आद करना है, अधर्वाइस, core principle आद करने की जरबद नहीं है, if the measurement basis of the information provided to, chief operating decision maker, differs from the measurement basis of the India's financial statement, यह आपने पहले ही discuss का लिए है, कि जो measurement basis हैं, जैसे हैं आपने बोला था example, CODM को तो आप inventory दिखाते हो फीफो पे, फानेशल में दिखाते हो वेटेड अवरेज पे, दोनों में method में अलग है, तो क्या किया जाए, तो कोई दिकरत नहीं है, CODM को आपने दिखा है, वैसे दिखा हो segment में, बट उसकी reconciliation आपको देनी पढ़ेगी, और अगर material item है, reconciliation में तो explain भी करने ही पढ़ सकती है, reconciliation हा required, that separately identify and describe each adjustment, needed to reconcile the total of reportable segment profit and loss, to the consolidated profit and loss, consolidated profit and loss means, profit and loss of the entity, अगर मैं simple शब्दों में बोलू, तो आपको reconciliation दिखानी है, जो आपके segment के number को, entity के number से reconcile कर ले, to the extent the nature of measurement differs, is not apparent from the reconciliation, they must be explained, अगर आपने जो reconciliation दिखाई है, जैसे हमने reconciliation देखी थी, कि आपने segment profit before tax को, किस से reconcile किया था, entity के profit before tax से reconcile किया, आपने finance cost दिखाया, आपने other income दिखाया, अगर उसमें ये apparently दिख रहा है, कि ये measurement का change है, तो ठीक है, नहीं है, तो आपको अलग से बताना पड़ेगा, जैसे ये देखो, यहाँ पर आपने ये reconciling item दिखाई है, correct, हम फिर से आगए, Tata Motors की stand-alone balance sheet है, कि हन जी, ये change किसका है, measurement का है, ठीक है जी, चलो, ये change clear है, चलिए, अब कुछ questions देख लेते हैं, और conclude करते हैं इस chapter को, question is, GH limited has four distinct operating segment, the management of GH is concerned, as it is unsure on how common cost, be reasonably allocated to the different operating segment, हमें पता है कि जो भी cost होती है, बहुत सारी cost, common cost होती है, और हमें उन्हें segment में बाटना पड़ता है, allocate करना पड़ता है, और allocation के लिए basis होता है, कि हमें उन्हें reasonable basis पे allocate करना होता है, correct, ये ही लिखा है कि हम किस तरीके से allocate करे, the intent to allocate management charges, interest cost of internal funding, cost of management of properties and pension fund, वो इनको बाटना चाहते हैं, whether such cost need to confirm to accounting policy, as used to prepare financial statement, आप बाट सकते हो, हमें कोई दिखात नहीं है, बाटने का तरीका reasonable होना चाहिए, कोई tension नहीं है, accounting policy में आपने accounting कर दी, जो कर दी, कर दी, CODM जैसे देखना चाहता है, CODM को आप segment में बाट के दिखा होगे, बाटने के लिए आप reasonable basis ले सकते हो, Indies do not prescribe any specific basis, बट वो suggest करता है कि आपको कौन सा basis लेना है, reasonable basis लेना है, Here it may not be reasonable to allocate management cost to most profitable segment, अगर आप से most profitable को बाटना चाहते हो, तो वो गलत होगा, Reasonable basis क्या होगा कि आप interest को उस में बाट दो, जिसने actual में interest का fund यूस किया है, even if majority of funds are used by running a loss making segment. अगर loss making segment ने भी पैसे यूज किया है, since उसने पैसे यूज किया है, borrowing उससे लेटेड है, तो आपको उसे पर cost बाट देडी, चाहिए, तो यह अलग-अलग basis दे रखे हैं, जैसे interest का हो गया, जिसने यूज किया है, management का, management के, management charges को आप कैसे बाट सकते हो, आप net asset, invest area, revenue के basis पर बाट सकते हो, बतलब basically आपको basis बो लेना है, जो reasonable है, correct? It need to be understood, if there is an operating segment, which is yet to earn revenue, it would fail to have any cost being allocated. अब अगर आप माल लो revenue पर बाट रहे हो, तो ऐसा ना हो जाए कि आपने उस पर कोई cost ही नहीं बाटी, देखना पड़ेगा कि आपको किस तरीके से उसे बाट था है, ताकि एक reasonable और सही तरीके से आप उसे बाट दो, management of property, property के basis पर बाट दो, pension, salary के expense के बाट दो, याद करो ना, जैसे आप intermediate में overheads पड़ते थे, overheads में जब खर्चा बाटते थे, rent का, area के basis पर बाटते थे, indirect wages, direct wages पर बाटते थे, एक reasonable basis लेते थे थे तो standard भी वही कर रहा है, भाया, वही करना और कुछ नहीं करना, ठीक है? The last question is, how should an entity perform a 10% test when different operating segment report different measures of profitability and segment asset? हम लोगों ने quantitative criteria जब पढ़ा था, तो हमने कहा था कि कोई भी segment, जो 10% of segment asset से, total segment asset से जादा है, कोई भी segment जिसका absolute value of profit or loss is more than absolute value of higher of total profit और higher of total loss, इसके 10% से जादा है, वो आपका reportable segment होगा, यही पढ़ाता आपने, अब माल लो, segment के asset, माल लो, 3 segment है, तीनों segment के profit के, अगर मैं बात करूँ, तो CODM, एक में माल लो EBITDA देखता है, एक में EBIT देखता है, एक में PBT देखता है, तो आप 10% के criteria के लिए, कौन सा profit लोग है, जो quantitative criteria में, 10% का profit लेना है आपको, वो segment profit लेना है, segment profit means the profit, जो CODM देख रहा है, अब वो कौन सा लोग है, तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको judgment use करनी पड़ेगी, दिमाख लगाना पड़ेगा, यह अपने ICI के education material का question है, तो उसमें क्या कहता है, क्या कहा उसने, उसने कहा कि आपको एक consistent basis बनाना पड़ेगा, जो हर एक में common हो, for example, अगर आपके तीन operating segment है, each segment uses different measures of profitability, हर एक में अलग measure है, जैसे segment 1 is measured and reported to CODM on the basis of EBIT, segment 1 जो है आप CODM को EBIT दिखाते हो, segment 2 and 3 उसको measure करते हो, और किस पर दिखाते हो, EAT पर, earning after tax पर, हमें पता है कि जो 10% का criteria है, उसके लिए जो आप basis लेते हो, profit का या फिर asset का eligibility का, तो वो वो लेना है जो CODM देखता है, अब अगर CODM हर एक segment में अलग-अलग देख रहा है, तो आप क्या करोगे, तो standard कहता है, कुछ common निकाल लो, देखो, EAT जब calculate किया होगा, तो EAT में EBIT तो आया ही होगा, earning after tax कैसे निगलता है, earning before interest in tax, minus interest, minus tax is equal to earning after tax, तो आप यहाँ पर एक basis ले सकते हो, EBIT can be considered as a basis for all the three segment, क्योंकि EAT निकालने के लिए, आपने उसको EBIT तो दिखाया ही होगा, तभी तो EAT निकाल के दिखाया होगा, तो EBIT दिखाया है, EBIT दोनों में common है, तो वो basis आप use कर सकते हो, So this is a very judgmental thing, आपको facts to facts, case to case देखना पड़ेगा, कि क्या चीज common है, जिसके basis पे आप allocate कर सको, In this case EBIT is the lowest measure, that is available and that is provided to CODM for all three segment, therefore हम उसका basis ले सकते हैं, यह question बहुत important है, क्योंकि practical life में ऐसे बहुत सारे challenges आते हैं, तो अगर मैं इस question को conclude करूँ, तो इस चीज को जो मैं बोलने वाला हूँ, गाठ बांद लेना, आपको segment asset, segment revenue, और segment profit वो लेना है, जो CODM को दिखाते हो, correct, profit or loss कुछ भी हो, जब आप उसे compare करोगे, और हर segment के माललो आप अलग-अलग दिखा रहे हो, तो आपको वो चीज देखनी पड़ेगी, जो सब में common है, जैसे अगर मैं माललो, दो segment है, एक में मैं दिखाता हूँ, fixed asset, plus current asset, plus asset held for sale, दूसरे segment में मैं दिखाता हूँ, fixed asset, plus current asset, दोनों में basis अलग है, तो अब आपको क्या करना है, दोनों में common क्या है, दोनों में common है, fixed asset plus current asset मैं दोनों में दिखा रहा हूँ, तो आपको उसको basis लेना है, उसके basis पे आप 10% का criteria देखोगे, ठीक है जी?